इस पूरे इंसिडेंट के बाद ऋषि सुनक को एंटी वर्किंग क्लास बोला जाने लगा। बोरिस डटे रहते हैं कि वो resignation नहीं करेंगे, लेकिन बाद में जब सब लोग अगेंस्ट हो गए तो उनको resignation करना पड़ता है। अब क्वेश्चन ये है कि ऋषि सुनक जो इतने पॉपुलर थे, उनको इतना सपोर्ट मिल रहा था एमपीज का, लेकिन उसके बाद भी Liz truss कैसे लास्ट में आके जीत गई। लेकिन ऋषि सुनक के लिए सबसे बड़ा डिजास्टर तब हुआ जब उस पर्टिकुलर टाइम पे इनका एक वीडियो लीक कर दिया गया। जब Liz truss के हाथ से सिचुएशन निकलना शुरू हुई तो सबसे पहले उन्होंने अपने फाइनेंस मिनिस्टर को फायर किया और एक बहुत ही फेमस चैलेंज भी स्टार्ट कर दिया लोगों ने, जिसमें लाइव वीडियो में लेटस को रखा गया कि पहले लेटस खराब होगा या फिर Liz truss पीएम के पद से रिजाइन करेंगी। चर्चिल जो एक टाइम पे यूके के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था कि भले ही आजादी मिल गई है, लेकिन इंडियंस की जो रेस है वो कभी सरकार नहीं चला पाएगी। आप सोच के देखिए, अगर इंडिया के अंदर किसी और देश के ओरिजिन का आदमी इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बन जाए तो उस केस में क्या होगा।
ऋषि सुनक इतिहास बनाते हुए ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बन गए।
rishi sunak एक बड़ा नाम होने जा रहे हैं।
The Exchequer Rishi Sunak as the front runner to take the top job.
Today, Rishi Sunak officially became Great Britain's Prime Minister.
Sunak is the first Hindu British Prime Minister and the first person of color to hold that job.
Rishi Sunak is therefore elected as leader of the Conservative Party.
देखिए, जिस तरीके से इंडिया के अंदर इलेक्शंस होते हैं, ठीक उसी तरीके से यूके में भी इलेक्शंस होते हैं। जैसे यहाँ पे बीजेपी और कांग्रेस बड़ी पार्टी हैं, ऐसे ही यूके में भी जो conservative party और labour party हैं वो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं। जिस तरीके से इंडिया में लोकसभा और राज्यसभा काम करती है, ऐसे ही यूके में भी house of commons और house of lords काम करते हैं। और जो पीएम सेलेक्ट करने का जो प्रोसेस है वो ऑलमोस्ट सेम है। यूके में जो पॉलिटिकल पार्टी जीत के आती है, उस पार्टी के जितने भी जीते हुए एमपीज होते हैं वो वोट करते हैं कि कौन पीएम बनेगा, और जिन दो कैंडिडेट को सबसे ज्यादा वोट्स मिलते हैं उनके बीच में फिर से वोटिंग होती है, और इसके बाद एमपी के साथ साथ पार्टी के जो बाकी मेंबर्स होते हैं वो भी वोट करते हैं, और जिसको ज्यादा वोट मिलते हैं वो जीत के पीएम बन जाता है। और ये जो पीएम बनता है, ये ऐसा नहीं है कि एक बार पीएम बन गया तो हमेशा बना रहेगा, ये चेंज भी हो सकता है। मान लो कोई पीएम बना और पीएम बनने के बाद सही से काम नहीं कर रहा है, किसी स्कैंडल में नाम आ गया या फिर उसके अंडर में जो मिनिस्टर्स हैं सब रिजाइन करने लगे, तो पीएम के ऊपर प्रेशर बना के उसको हटवा दिया जाता है और फिर से पार्टी के अंदर वोटिंग होती है और नया पीएम डिसाइड होता है। देखिए, जब 2019 में यूके के इलेक्शंस हुए थे तो उस टाइम पे conservative party बहुत ही भारी वोटों से जीत के आई थी पावर में, और बोरिस जॉनसन यूके के पीएम बने थे। लेकिन सिर्फ तीन साल के अंदर सिचुएशन ऐसी बदलती है कि यूके के दो प्राइम मिनिस्टर को रिजाइन करना पड़ता है, इकोनॉमी की हालत खराब हो जाती है, मार्केट बार बार क्रैश होता है और इन्फ्लेशन ऑल टाइम हाई पे पहुंच जाता है। अब ऐसा होता क्यों है और ऋषि सुनक कैसे पिक्चर में आते हैं वो डिस्कस करते हैं। लेकिन सारी चीजों की शुरुआत होती है कोविड के टाइम पे। बोरिस जॉनसन के ऊपर एलिगेशन लगते हैं कि कोविड के टाइम पे जब पूरे देश में लॉकडाउन लगा था, लोग परेशान हो रहे थे, तो उस टाइम पे इन्होंने टेन डाउनिंग स्ट्रीट, जो बोरिस जॉनसन का घर और ऑफिस दोनों है, वहां पे इन्होंने बैक टू बैक पार्टीज की और कानून को तोड़ा। इस पूरे स्कैंडल को मीडिया में partygate के नाम से जाना जाता है। इस पूरे केस की इंक्वायरी एक senior civil servant Sue Gray ने की और रिपोर्ट में यह आया कि टोटल 83 लोगों ने पार्टी की और रूल्स को तोड़ा।
अल्कोहल कंज्यूम की, एक दूसरे के साथ झगड़ा किया और प्रॉपर्टी डैमेज की। टोटल 126 फाइन लगे, जिसमें से एक फाइन बोरिस जॉनसन पे भी लगा। शुरू में तो बोरिस जॉनसन झूठ बोल रहे थे, लेकिन जब ये रिपोर्ट सामने आई तो उसके बाद उन्होंने माफी मांग ली। और जैसे ही रिपोर्ट आई, जो ऑपोजिशन थे labour party वाले, इनके एमपीज ऐसे लोगों को सामने लेके आए जो कोविड की रिस्ट्रिक्शन की वजह से अपने मरते हुए फैमिली मेंबर से मिल नहीं पा रहे थे और पूरा मैटर मीडिया के अंदर बहुत ही ज्यादा उछला। लेकिन बोरिस जॉनसन इसके बाद भी रुके नहीं। मई 2020 में लॉकडाउन के बीच में जॉनसन ने फिर से अपने गार्डन में पार्टी की 10 लोगों के साथ। Bring your own booze party का नाम था। जून 2020 में बोरिस ने 30 लोगों के साथ फिर से बर्थडे पार्टी की और नवंबर 2020 में नेशनल कोविड लॉकडाउन के बीच में जॉनसन के घर पे फिर से पार्टी हुई। और बात इतनी बढ़ती है कि बोरिस जॉनसन को क्वीन से भी माफी मांगनी पड़ती है, क्योंकि उन्होंने उनके हस्बैंड के जो फ्यूनरल था उसकी ईव तक पे गैदरिंग करी, जिसको बोला जाता है कि वो भी एक पार्टी ही थी। बोरिस जॉनसन ब्रिटेन के पहले Prime Ministers बने जिन्होंने कानून तोड़ा और जिनके ऊपर जुर्माना भी लगा। लेकिन इसके बाद भी इनकी मुसीबतें रुकती नहीं है। इनकी जो पार्टी के एमपी थे उस टाइम पे पार्लियामेंट में अडल्ट मूवी देखते हुए पकड़े गए। एक और एमपी थे जिनके ऊपर इंक्वायरी हुई, उन्होंने भी लॉ फॉलो नहीं किया था। और जहां जहां पे ये एमपी थे जिस एरिया के, वहां पे बोरिस जॉनसन की conservative party इलेक्शन में हारने लगी और इससे पार्टी के अंदर जो बोरिस जॉनसन की चुनाव जीतने की कैपेबिलिटी थी उस पर भी क्वेश्चन उठने लगा। Chris Pincher जो कि काफी बड़ा नाम था बोरिस जॉनसन की टीम का, ऐसा समझ लीजिए जैसे कि मोदी जी और अमित शाह जी की जोड़ी है, उस तरीके की जोड़ी थी इनकी। Chris Pincher के ऊपर भी छेड़छाड़ के आरोप लगे और उनको भी रिजाइन करना पड़ा। देखिए यूके की हिस्ट्री रही है कि जिस गवर्नमेंट के ministers back to back resignation करने लगते हैं उनको माना जाता है कि गवर्नमेंट कैपेबल नहीं है देश चलाने के लिए। और जिस तरीके से बोरिस जॉनसन का नाम आ रहा था, इनकी पार्टी में भी रेजिग्नेशन की लाइन स्टार्ट हो जाती है। सबसे पहले रिजाइन करते हैं बोरिस जॉनसन के फाइनेंस मिनिस्टर rishi sunak, जिन्होंने 2014 में conservative party को ज्वाइन किया, और दूसरे थे हेल्थ मिनिस्टर साजिद जावेद। और इन दोनों के रिजाइन करने के बाद 50 और एमपी रिजाइन कर देते हैं गवर्नमेंट की पोस्ट से। हालत यह हो गई थी कि इन पोजीशंस को फिल करने के लिए एमपी ही नहीं मिल रहे थे शुरू में। बोरिस डटे रहते हैं कि वो रेजिग्नेशन नहीं करेंगे, लेकिन बाद में जब सब लोग अगेंस्ट हो गए तो उनको रेजिग्नेशन करना पड़ता है। लेकिन इस पूरी सिचुएशन में बोरिस जॉनसन की Foreign Secretary Liz truss उनके साथ खड़ी रही, उन्होंने रेजिग्नेशन नहीं किया। अब बोरिस जॉनसन के रेजिग्नेशन के बाद कौन नया पीएम बनेगा, इस रेस में सबसे आगे थे rishi sunak. वो सबसे पहले थे जिसने रेजिग्नेशन किया और रेजिग्नेशन करने के 3 से 4 घंटे बाद ही उन्होंने अपने पीएम बनने की दावेदारी आगे कर दी। rishi sunak को काफी बड़ा एडवांटेज था, उनको 4 चीफ विप भी सपोर्ट कर रहे थे। चीफ विप वो होते हैं जो ओवरऑल पार्टी का डिसिप्लिन और फंक्शनिंग देखते हैं, काफी बड़ी पोजीशन होती है। और इसके बाद ऋषि ने वेट नहीं किया, बल्कि एक कैंपिंग वीडियो भी लॉन्च कर दी जिसका नाम था रेडी फॉर ऋषि। इन सारी चीजों से rishi sunak को शुरू में तो एडवांटेज मिलता है, लेकिन बाद में ये बातें चलने लगती हैं कि rishi sunak जिनके बॉस और मेंटर बोरिस जॉनसन थे, उन्होंने उनके साथ धोखा किया और पीछे से प्लानिंग की। बोरिस जॉनसन नहीं चाहते थे कि rishi sunak पीएम बने, इसलिए वो Liz truss को rishi sunak के अगेंस्ट में खड़ा कर देते हैं। और इन सारी चीजों के बाद इंटरनल चुनाव होते हैं। इलेक्शन के नतीजे 5 सितंबर 2022 को आए और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि पहले एमपीज वोट करते हैं और फिर बाद में पार्टी के सारे मेंबर वोट करते हैं, तो यहां भी वैसा ही होता है। जब एमपीज की वोटिंग हुई तो उसमें rishi sunak नंबर 1 पे थे और दूसरे नंबर पे थी Liz truss. और इसके बाद इन दोनों के बीच में फिर से इलेक्शन होने थे जिसमें पार्टी के सारे मेंबरों को वोट करना था।
लेकिन इस पर्टिकुलर सेक्शन में Liz truss जीत जाती है और वो यूके की पीएम बन जाती है। अब क्वेश्चन ये है कि ऋषि सुनक जो इतने पॉपुलर थे, उनको इतना सपोर्ट मिल रहा था एमपीज का, लेकिन उसके बाद भी Liz truss कैसे लास्ट में आके जीत गई। देखिए, ऋषि सुनक की इमेज एक बैक स्टैबर की तरह बनाई गई। उस टाइम के अगर आप आर्टिकल्स देखोगे तो ये लाइन काफी चल रही थी, he who wields the knife never wears the crown. लेकिन ऋषि सुनक के लिए सबसे बड़ा डिजास्टर तब हुआ जब उस पर्टिकुलर टाइम पे इनका एक वीडियो लीक कर दिया गया जिसमें वो ये कह रहे थे कि जब labour party पावर में थी तो उनकी ट्रेजरी फंडिंग जो गरीब इलाकों में जाती थी उसको चेंज करके हमने उनको अमीर इलाकों में ट्रांसफर कर दिया। और इस चीज को कंफर्म करने के लिए गार्जियन ने एक एनालिसिस किया जिसमें यह निकल के आया कि ब्रिटेन ने कुछ अमीर इलाकों को गरीब इलाकों के मुकाबले दस गुना ज्यादा फंडिंग की है और इससे लोगों में गुस्सा आया। conservative party जिसमें ऋषि सुनक है, उनकी पूरी आइडियोलॉजी गरीबों को आगे बढ़ाना और इक्वालिटी की है, और जब ये वीडियो आया तो पूरी पार्टी का ही बहुत नुकसान हुआ। इस पूरे इंसिडेंट के बाद ऋषि सुनक को एंटी वर्किंग क्लास बोला जाने लगा। यहां तक कि ऋषि सुनक की वाइफ आकांक्षा, जो कि इन्फोसिस के फाउंडर नारायणा मूर्ति की बेटी हैं, उनके बारे में भी बोला गया कि क्वीन एलिजाबेथ से भी ज्यादा अमीर है वो। और house of commons के जो एमपीज की फैमिली है उसमें भी सबसे ज्यादा अमीर ऋषि और अक्षता हैं। उनके कपड़े से लेके हर चीज में इमेज बनाई गई कि वो काफी रिच है। ऋषि सुनक की वाइफ एक इंडियन सिटीजन है, उनका यूके में नॉन डोमिसाइल स्टेटस है और उनको यूके में कोई भी टैक्स नहीं भरना पड़ता है। उनके इस स्टेटस की वजह से इन्फोसिस में जो भी उनके शेयर्स हैं उसके डिविडेंड इनकम पर उनको कोई टैक्स नहीं देना होता है। करीब 20 मिलियन यूरो का टैक्स बचता है और इस चीज को लेकर उनको बहुत क्रिटिसाइज किया गया कि इस वजह से वो सिटीजनशिप नहीं ले रही है यूके की। और उधर ऋषि सुनक के बारे में भी बोला गया कि यूके की सिटीजनशिप तो उन्होंने ले ली, लेकिन उसके साथ साथ यूएस का ग्रीन कार्ड का स्टेटस भी रखा है उन्होंने, और ये सब लालच की वजह से किया है और ऐसे आदमी को देश का पीएम नहीं बनाना चाहिए। ये कई सारे रीजन थे जिसकी वजह से पूरा सपोर्ट होने के बाद भी ऋषि सुनक हार गए और इसके पीछे बोरिस जॉनसन का भी हाथ बताया जाता है। वहीं Liz truss की बात करें तो उन्होंने इलेक्शन लड़ने से पहले ही अनाउंस कर दिया था कि पीएम बनते ही वो एक नया मिनी बजट लेके आएंगी जिसमें वो टैक्स कट कर देंगी। पार्टी ने जो इससे पहले टैक्स बढ़ाए थे वो गलत बढ़ाए थे, इसलिए उनको वो कम कर देंगी और जो कोविड के टाइम पे लोन दिए गए थे लोगों को उनको वो लंबे टाइम के लिए एडजस्ट करेंगी। बेसिकली Liz truss की जो पॉलिसी थी वो ऋषि सुनक की इकोनॉमिक पॉलिसी से एकदम अलग थी। Liz truss इन पॉलिसी के सारे पार्टी की लीडरशिप का चुनाव तो जीत गई, लेकिन जब इन सारी पॉलिसीज को उन्होंने इंप्लीमेंट किया तो उनको बुरी तरीके से बैकफायर करने लगा। Liz truss ने जो टैक्स कट किया था उसको भरने के लिए उनके फाइनेंस मिनिस्टर ख्वासी ने और कर्जा लेने का अनाउंस कर दिया। करेंसी मार्केट और बॉन्ड मार्केट में एकदम से सेल ऑफ शुरू हो गया, जिसकी वजह से पाउंड की वैल्यू अमेरिकन डॉलर के मुकाबले हिस्टोरिक लो पे आ गई थी। ये सारी चीजें यूके पहली बार एक्सपीरियंस कर रहा था। सिचुएशन ये आ गई थी कि आईएमएफ को भी वार्न करना पड़ा कि टैक्स कट और फिस्कल एक्सपेंशन यूके के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि ऑलरेडी यूके वॉर और एनर्जी क्राइसिस की वजह से हाई इन्फ्लेशन और रिसेशन जैसी सिचुएशन हो गई है। जब Liz truss के हाथ से सिचुएशन निकलना शुरू हुई तो सबसे पहले उन्होंने अपने फाइनेंस मिनिस्टर को फायर किया और जो ऑपोजिशन labour party थी उनकी पॉलिसी इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया। उन्होंने जिस तरीके से यू टर्न लिया उसकी वजह से उनकी क्रेडिबिलिटी एकदम कम हो गई थी। यूके का हर बंदा प्रेडिक्ट करने लगा था कि Liz truss आज रिजाइन करेंगे या फिर कल रिजाइन करेंगी। और एक बहुत ही फेमस चैलेंज भी स्टार्ट कर दिया लोगों ने, जिसमें लाइव वीडियो में लेटस को रखा गया कि पहले लेटस खराब होगा या फिर Liz truss पीएम के पद से रिजाइन करेंगी। Liz truss ने इनिशियली कहा कि वो फाइटर हैं, डटी रहेंगी और रिजाइन नहीं करेंगी, लेकिन पीएम बनने के 45 डेज के बाद उनको भी रिजाइन करना पड़ा।
अभी तक यूके में जितने भी पीएम बने हैं उन सब में से सबसे कम दिन के लिए पीएम Liz truss ही बनी है। इन सब के बीच में एक चीज और हो रही थी, Liz truss अपनी जो भी पॉलिसी लेके आ रही थी, ऋषि सुनक हारने के बाद भी उस पॉलिसी को एनालाइज करके कहते थे कि इससे देश में economic crisis आ जाएगा, पाउंड की वैल्यू कम हो जाएगी। शुरू में ऋषि सुनक को बहुत ही क्रिटिसिज्म मिला, लेकिन जैसे जैसे एक एक करके उनकी सारी बातें सही हुई, लोगों को समझ में आने लगा कि ऋषि सुनक सही थे और कई दिनों तक ट्विटर पे ट्रेंड भी चला, ऋषि वॉज राइट। इन सारी चीजों की वजह से यूके की जनता का ऋषि सुनक के ऊपर ट्रस्ट बढ़ने लगा और उनको ये लगने लगा कि शायद उन्होंने गलती कर दी है Liz truss को लाके। भले ही ऋषि सुनक बाहर के हैं, लेकिन ऋषि सुनक ही इस पर्टिकुलर टाइम पे ऐसे हैं जो यूके को इस फाइनेंशियल क्राइसिस से बचा सकते हैं। इसके बाद जैसे ही Liz truss ने रिजाइन किया, ये अनाउंस कर दिया जाता है कि 24 अक्टूबर 2022 को साढ़े छह बजे से पहले जिस कैंडिडेट के पास 100 एमपी से ज्यादा का सपोर्ट है वो पीएम की पोजीशन के लिए अपनी दावेदारी आगे कर सकता है। ऋषि सुनक के पास 146 एमपी का सपोर्ट था और वो पीएम बन जाते हैं। borris johnson के पास भी 100 से ज्यादा एमपीज का सपोर्ट था, लेकिन उन्होंने ये कंफर्म कर दिया कि वो नहीं लड़ेंगे, वो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में अपना करियर दाव पे नहीं लगाना चाहते थे। अब ऋषि सुनक पीएम बन के तो आ गए हैं, लेकिन उनके सामने बहुत बड़ा चैलेंज है कि यूके को इस पर्टिकुलर सिचुएशन से कैसे निकाल के बाहर लाएं। इसके साथ साथ उनकी पार्टी की जो फजीयत हुई है और ये जो पूरा पॉलिटिकल सर्कस चला है, इसको साइड में करके लोगों के सामने अपनी पार्टी की इमेज सही करें। इसके साथ ही rail workers, higher education staff, criminal barristers लोग जगह जगह पे स्ट्राइक कर रहे हैं। अगर वो टैक्स बढ़ाएंगे तो लोगों में बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाएंगे, अगले चुनाव में हारने का भी डर है, और ऐसा नहीं करते हैं तो इकोनॉमी सफर करेगी। यूके में 50% से भी ज्यादा चीजें इंपोर्ट होती हैं, महंगाई बढ़ गई है, पाउंड की वैल्यू गिर रही है, लोगों की सिचुएशन डे बाय डे खराब होती जा रही है, कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ गई है, 12% तक इन्फ्लेशन पहुंच गया है। इसको वो बहुत ज्यादा भी कम करेंगे तो थोड़ा बहुत ही कम कर पाएंगे, लेकिन उससे भी कुछ होगा नहीं। इसके साथ साथ यूक्रेन रशिया वॉर की वजह से जो यूरोप में एनर्जी क्राइसिस आया, साल भर में एनर्जी प्राइसेस 3 गुना से भी ज्यादा बढ़ गए हैं। विंटर आ रहे हैं और विंटर में बिना गैस के यूरोप में ठंड को मैनेज करना आसान नहीं है। इसमें ऋषि सुनक चाह के भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि प्राइस का जो कंट्रोल है वो भी उनके हाथ से बाहर है। ऋषि सुनक इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेंगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ पे फर्क पड़ेगा, और इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस करेंगे तो इन्फ्लेशन पे फर्क पड़ेगा। वो दोनों तरफ से दिक्कत है। यूके के अंदर जो अगले जनरल इलेक्शन होंगे वो जनवरी 2025 से पहले होंगे। इसका मतलब यह है कि ऋषि सुनक के पास 2 साल और 3 महीने का वक्त है। इस पर्टिकुलर टाइम में वो क्या-क्या करेंगे इससे पता चलेगा कि उनका पॉलिटिकल करियर किस डायरेक्शन में जाएगा। अब हुआ यह है कि ऋषि सुनक पीएम बनते ही दिक्कत में आ गए। उन्होंने पीएम बनते ही Suella Braverman, जिनको फायर कर दिया गया था जब Liz truss पीएम थी, उनको ऋषि सुनक वापस ले आए और होम सेक्रेटरी बना दिया। Suella Braverman के बारे में कहा जाता है कि बहुत ही एंटी इंडिया और एंटी इमिग्रेंट स्टेटमेंट देती हैं। इन्होंने कई स्टेटमेंट ऐसे भी दिए हैं जहां पे इन्होंने ये कहा है कि यूके में जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनको प्लेन में बैठा के वापस भेज देना चाहिए, उनकी वजह से यूके में बहुत दिक्कत हो रही है। कई बार इन्होंने ये भी कहा है कि ब्रिटिश राज ने जो जो किया है उसके लिए भी ये बहुत प्राउड है। अभी जो यूके में राइट्स हुए हैं उसको लेके भी इन्होंने यही कहा कि ये सारी चीजें माइग्रेंट्स की वजह से हुई हैं और यूके और इंडिया के बीच में अगर FTA साइन होता है तो और इंडियंस यूके में आएंगे और ये सारी चीजें और ज्यादा बढ़ेंगी। इनको वापस लाने से ऋषि सुनक को यूके बेस्ड इंडियंस तो क्वेश्चन कर ही रहे हैं, बल्कि यूके के मिनिस्टर्स भी कह रहे हैं कि जब इनको निकाल ही दिया गया था तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई थी इनको वापस लाना पड़ गया। और कई लोग तो डिमांड कर रहे हैं कि इनके ऊपर इंक्वायरी बैठनी चाहिए और पता लगाना चाहिए कि इनके बीच में ऐसी क्या डील हुई थी, कहीं कोई ऐसी डील तो नहीं हुई थी जिसकी वजह से Liz truss को प्राइम मिनिस्टर के पद से हटना पड़ा। देखिए, चाहे ऋषि सुनक हो या फिर Suella Braverman, ये दोनों यूके के अंदर इमिग्रेंट्स के सपोर्ट में नहीं है। इनफैक्ट पूरी conservative party इमिग्रेंट्स की एंट्री के फेवर में नहीं रहती है। और ऐसा माना जाता है कि ऋषि सुनक और Suella Braverman काफी स्ट्रिक्ट रूल बनाएंगे वीजा को लेके। अब देखिए, यूके ने इमिग्रेंट्स का नाम लेके ही यूरोपियन यूनियन छोड़ा था कि यूरोपियन यूनियन की वजह से इमिग्रेंट्स बहुत ज्यादा आ रहे हैं यूके के अंदर। अभी जब इंडिया के साथ FTA की डील हो रही थी उस पर्टिकुलर टाइम पे भी इमिग्रेंट्स को लेके ही कमेंट्स हो रहे थे। लेकिन आयरनी देखिए आप, देश के अंदर पीएम और होम सेक्रेटरी दोनों ही बाहर से हैं। चर्चिल जो एक टाइम पे यूके के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था कि भले ही आजादी मिल गई है लेकिन इंडियंस की जो रेस है वो कभी सरकार नहीं चला पाएगी, लोग परेशान हो जाएंगे। लेकिन आज जो यूके में सिचुएशन है वो चीज उन्होंने कभी इमेजिन नहीं करी होगी। ऋषि सुनक कहां से हैं, इसकी दावेदारी को लेकर भी कंट्रोवर्सी चल रही है। पाकिस्तान कह रहा है कि ऋषि सुनक के दादा पाकिस्तान में पैदा हुए थे। केनिया भी कह रहा है कि उनके दादा नौकरी के लिए केनिया में आके बस गए थे। तंजानिया भी क्लेम कर रहा है कि ऋषि की मदर तंजानिया में पैदा हुई थी। लेकिन इन सारी दावेदारियों में सबसे आगे इंडिया है। जो जश्न इंडिया में मनाया जा रहा है वैसा कहीं भी नहीं मनाया जा रहा है कि इंडियन ओरिजिन के ऋषि सुनक यूके के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। और सच में ये एक हिस्टोरिक चीज है और इससे यह भी दिखता है कि यूके की जो डेमोक्रेसी है वो कितनी मैच्योर हो चुकी है। भले ही वो कितने ही भेदभाव वाले कमेंट करें, लेकिन जब उनके बेनिफिट की बात आती है तो वो सारी चीजें साइड में कर देते हैं। और इससे हमें भी सीखना चाहिए। आप सोच के देखिए, अगर इंडिया के अंदर किसी और देश के ओरिजिन का आदमी इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बन जाए तो उस केस में क्या होगा। और यही चीज यूके के एक रेडियो शो में एक यूके के सिटीजन ने कही, जो बहुत ही वायरल हो रही है यूके में, कि ऋषि सुनक तो यूके के सिटीजन ही नहीं है, यूके में तो 85% गोरे रहते हैं, अगर मैं इंडिया में जाऊंगा तो वो लोग मुझे कभी भी पीएम नहीं बनाएंगे। देखिए, प्राइम मिनिस्टर की तो बात छोड़िए, अगर एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक का आदमी अगर इलेक्शन लड़ने खड़ा हो जाए तो उस पर क्वेश्चन अराइज हो जाते हैं। बिहार से मुंबई कोई अगर चला जाए तो लोग उस पर सवाल करने लगते हैं। लेकिन जब हमारे देश का आदमी कोई बाहर जाके पीएम बनता तो हमें बहुत गर्व होता है। देखिए, ऋषि सुनक के यूके के पीएम बनने से इंडिया को कोई एक्स्ट्रा फायदा नहीं होगा, जो चीज जैसे चल रही थी वैसे ही चलेगी। इनफैक्ट ऐसे केस में नुकसान भले ही हो सकता है, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में लीडर्स और सोच के फैसला लेते हैं उस पर्टिकुलर कंट्री के लिए। इंडिया से जब वो डील करेंगे तो उनको लोग नोटिस करेंगे। नासिर हुसैन, शिव नारायण चंद्रपॉल, ये सब जब क्रिकेट खेलने आते थे तो अपने देश के लिए खेलने आते थे और ना जाने कितनी बार इंडिया के हाथ से ये लोग जीत छीन के ले गए हैं।